दोस्तों, मैं रितेश कुमार उपाध्याय मेरे YouTube चैनल IOCE में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे साथियों, क्या आप Uttar Pradesh से हैं और आपने बिजली का कनेक्शन लिया हुआ है? तो क्या आप जानते हैं आप ऑनलाइन माध्यम से भी अपने बिल को पे कर सकते हैं, आप अपने पुराने बिल को चेक कर सकते हैं और भी बहुत सारी जानकारियां और सेवाएं ऑनलाइन विधि से आज की डेट में आप ले सकते हैं। तो दोस्तों, अब इनमें कौन-कौन सी जानकारी आप ले सकते हैं वह भी मोबाइल के माध्यम से, वह पूरी जानकारी हमारे चैनल पर पहले से पोस्ट है। लेकिन यदि आप कंप्यूटर यूजर हैं और कंप्यूटर के जरिए आप इन सर्विस का लाभ लेना चाहते हैं तो यह जो सीरीज है, यह सीरीज आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होने वाली है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कंप्यूटर के माध्यम से यदि आप ऑनलाइन लॉगिन करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। यदि आप इस जानकारी को चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को आखिर तक ध्यान से देखते रहें। तो दोस्तों, चलिए हम सबसे पहले चलते हैं हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो दोस्तों, इस समय हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर हैं और हमने गूगल क्रोम ओपन करके रखा हुआ है। अब यह गूगल की साइट आपको दिखाई दे रही है। इसके सर्च बॉक्स में UPPCL लिखकर हम सर्च करते हैं। अब दोस्तों, जैसे ही आप UPPCL लिखकर सर्च करेंगे, इसमें जो पहला ऑप्शन है upenergy.in, आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आप UPPCL की ऑफिशियल website पर पहुंच जाएंगे। अब अपने कंप्यूटर की स्क्रीन को आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप अपने कंप्यूटर की स्क्रीन को नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, consumer कॉर्नर आपको मिल जाएगा। इसमें जो पहला ऑप्शन है बिल पेमेंट का, इसमें ऊपर के जो दो ऑप्शन है बिल पेमेंट अर्बन और बिल पेमेंट रूरल, यह दो ऑप्शन आपके लिए काफी उपयोगी सिद्ध होने वाले हैं। यदि आपने जो बिजली का कनेक्शन लिया हुआ है वह शहरी क्षेत्र का है तो फिर आपको बिल पेमेंट अर्बन ऑप्शन को चूज करना होता है। लेकिन यदि आपने जो बिजली का कनेक्शन लिया हुआ है ग्रामीण एरिया से है तो फिर बिल पेमेंट रूरल ऑप्शन को सेलेक्ट करना होता है। अब दोस्तों, हमारे जो बिजली का कनेक्शन है वह रूरल एरिया का है, यानी ग्रामीण क्षेत्र का है, तो हम बिल पेमेंट रूरल ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं। अब जैसे ही आप बिल पेमेंट रूरल ऑप्शन को क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही यह एक नया पेज आपके कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ जाएगा। अब इसको भी हम नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं। यहाँ जो पहला ऑप्शन लॉगिन का आपको दिखाई दे रहा है, आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, लॉगिन करने का पेज आपके कंप्यूटर की स्क्रीन पर दिखाई देने लगेगा। अब इसमें यह जो पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है अकाउंट नंबर का, यहाँ पर आपको अपने बिजली बिल का अकाउंट नंबर लिखना होता है। जब आप बिजली का कनेक्शन लेते हैं तो कनेक्शन लेते ही आपको UPPCL एक अकाउंट नंबर अलॉट कर देता है। आप जो भी बिल जमा करते हैं वह सारी चीजें आपके इसी अकाउंट नंबर के जरिए ऑर्गेनाइज की जाती हैं। तो सबसे पहले आप अपनी जो बिजली का बिल है उसके ऊपर जो आपका अकाउंट नंबर लिखा हुआ है उसको यहाँ पर नोट कर लें और उसके बाद जो पासवर्ड आपने बनाया होगा उस पासवर्ड को आप यहाँ पर लिख दें। जब आप यह दोनों चीज़ें कंप्लीट कर चुके होते हैं, उसके बाद फिर जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। अब दोस्तों, जैसे ही आप जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपकी जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आ जाएगा। आपके मोबाइल में जो ओटीपी आया है उसको यह जो ब्लिंक करता हुआ एरिया है आपको यहाँ पर लिखना होता है। अब जैसे ही आप यहाँ पर लिख कर लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके कंप्यूटर में एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब आप अपने अकाउंट के लिए यानी अपने बिजली की जो जानकारियां हैं या जो सेवाएं हैं उनको प्राप्त करने के लिए आप UPPCL की website पे लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पर ऊपर आपका नाम दिखाई देगा, अकाउंट नंबर दिखाई देगा, आपकी बिल कितनी है यह दिखाई देगा। अब जब भी आपको इस website को बंद करना होता है तो दोस्तों मेरी राय होगी कि बंद करने से पहले आप इस website को लॉग आउट करना बिल्कुल न भूलें। अब यह जो ब्लिंक करता हुआ एरिया दिखाई दे रहा है, जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आप अपने पेज से लॉग आउट हो जाते हैं। और एक बार जब आप इस पेज से लॉग आउट हो जाते हैं उसके बाद फिर आप इस पेज को बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों यह जो छोटी सी जानकारी है मुझे लगता है कि आपके लिए उपयोगी रही होगी। और यदि आप इसी तरह की छोटी बड़ी जानकारी से अपडेट रहना चाहते हैं तो फिर आप हमारे इस YouTube चैनल IOCE को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो साथ में बेल आइकन को जरूर क्लिक कर दें। उसका बेनिफिट यह होगा कि जब भी हमारे चैनल पर कोई नई वीडियो पोस्ट होगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। हालांकि मेरा प्रयास होता है कि साधारण तरीके से छोटी से छोटी जानकारी भी आपके साथ शेयर करूं ताकि काम करते समय आपको कोई भी असुविधा न हो। लेकिन फिर भी संभव है आपके मन में कोई कंफ्यूजन हो, आप हमसे कुछ जानना चाहते हो, तो यदि ऐसा कुछ है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट के जरिए आप अपने प्रश्न निसंकोच हमसे पूछ सकते हैं। हमारा प्रयास होगा कि हम शीघ्र अतिशीघ्र आपके प्रश्नों का उत्तर दे सकें। और दोस्तों वीडियो के आखिरी में एक रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूंगा, यदि आपको यह वीडियो लगी हो अच्छी और उपयोगी तो इस वीडियो के नीचे बनी हुई है लाइक की बटन, उसको क्लिक करके हमारी वीडियो को प्रमोट करने में हमारी मदद जरूर करें। अब दोस्तों इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूं। धन्यवाद। Thank you very much.